Hey guys, welcome to BeinG Teacher. मैं अंकिता अवस्थी। आज के इस वीडियो में आपको UPPSC District Horticulture Officer का जो कल एग्जाम हुआ है 1 अगस्त को, उसका जो क्वेश्चन पेपर है उसको सॉल्व कराया है। उसके जो आंसर्स हैं वो मैंने इस वीडियो में बताए हैं, तो आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा जिससे कि हर एक क्वेश्चन के आंसर आपको पता चल पाए। अगर किसी भी क्वेश्चन में आपको कोई कन्फ्यूज़न होती है या फिर कोई भी गड़बड़ी लगती है, उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, वहाँ पर आपको उसका सोल्यूशन दे दिया जाएगा। देखिए अभी आंसर सीट इसकी आई नहीं है, जब भी आंसर सीट आ जाएगी तो आपको वो भी अपडेट कर दूंगी मैं। आप हमारी लिंक से जुड़ जाइए, जो टेलीग्राम की लिंक है वो मिल जाएगी यहाँ हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि जब भी कोई वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन पहुँच जाए और जो भी हमारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आती रहेंगी आपको वो सारी अपडेट मिलती रहेंगी। ठीक है, देखिए जो ये वीडियो है ये उनके लिए तो इंपॉर्टेंट है ही जिन्होंने एग्जाम दिया है, वो अपना जो क्वेश्चन पेपर है वो एक बार मैच कर लें कि उन्होंने कौन सा आंसर टिक किया है कौन सा नहीं टिक किया है, और उनके लिए भी इम्पॉर्टेंट है जिनको आगे आने वाले एग्जाम्स देने हैं। ठीक है, क्या होता है कि हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर तो सॉल्व करने होते हैं, उसमें क्या पता चलता है, उसमें हमें क्वेश्चन का लेवल पता चल जाता है, एग्जाम पैटर्न कैसा होता है, ये सारी चीज़ें पता चल जाती हैं। और ये तो अभी कल ही हुआ है, तो इस हिसाब से आप अनुमान लगा सकते हैं कि क्वेश्चंस का लेवल क्या है और हमारा जो क्वेश्चन पेपर है, जो पैटर्न है वो किस तरह का है। तो इसलिए आप सभी के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग ज़रूर से देखिएगा। और कहीं अगर कोई भी गड़बड़ी है या कोई भी कन्फ्यूज़न है तो आप ज़रूर से बता दीजिएगा, ये हम लोगों ने ही सॉल्व किया है, अभी इसकी कोई आंसर सीट नहीं आई है। ओके, अगर इसकी भी पीडीएफ आपको चाहिए तो वो भी हमारे टेलीग्राम के लिंक पे मिल जाएगी, लिंक से जुड़ जाइए, लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ठीक है, तो चलिए हम पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देख लीजिए, भाग वन में क्या है, सामान्य अध्ययन है, और भाग टू में क्या है, कृषि। ठीक है, एग्रीकल्चर। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंग्लिश और हिंदी दोनों में है। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछा गया था कि during the year 2020 to 2021 India registered the highest increase in agricultural exports to which one of the following countries। मतलब सन 2020 से 21 के दौरान भारत ने निम्नलिखित में से किस देश के साथ कृषि निर्यात में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की है? तो इसका करेक्ट आंसर था इंडोनेशिया के साथ। कहीं कहीं पर देखिए छोटा छोटा सा सोल्यूशन भी लिखा हुआ है, तो आप अगर समझ पा रहे हैं तो आप प्लीज़ इसको भी पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि a man sells a car to his friend at a loss of 10%. If his uh, friend sells the same car for 54,000 and gets twenty, uh, 20% profit on it, what is the actual price of the car? एक व्यक्ति जो है ये एक कार को 10% हानि पर अपने मित्र को बेचता है। यदि उसका मित्र उस कार को चौवन हज़ार मतलब फिफ्टी फोर थाउजेंड में बेचकर बीस परसेंट का लाभ प्राप्त करता है, तो जो कार है उसकी वास्तविक मूल्य, उसका मतलब वास्तविक वैल्यू कितनी है, उसका वास्तविक मूल्य कितना है, एक्चुअल प्राइस उसका कितना है। तो इसका करेक्ट आंसर है फिफ्टी थाउजेंड। फिफ्टी थाउजेंड उसका एक्चुअल प्राइस है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the name of China's first Mars rover, मतलब कि जो चीन है इसके पहले मार्स मंगल रोवर का क्या नाम है? तो इसके पहले मार्स मंगल रोवर का नाम है जहारोंग। क्या है? जहारोंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि in which district of Uttar Pradesh is the modern coach factory established. जो उत्तर प्रदेश है इसके किस जनपद में मॉडर्न कोच फैक्ट्री स्थापित है? तो इसका करेक्ट आंसर है बी नंबर रायबरेली। कहाँ पर? रायबरेली में जो मॉडर्न कोच फैक्ट्री है ये स्थित है उत्तर प्रदेश के जनपद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which among the following will be the shape of the pyramid of number in a parasitic food chain, मतलब निम्नलिखित में से एक परजीवी खाद्य श्रृंखला में संख्या के पिरामिड का आकार कौन सा होगा? तो संख्या के पिरामिड का आकार जो होगा ये उल्टा होगा, इन्वर्टेड होगा। तो डी नंबर इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है मिसिंग नंबर इसमें से देखना है आपको, find the missing number from the given sequence. जो इसमें, जो ये अनुक्रम दिया है इसमें लुप्त संख्या ढूंढनी है। Two by three, four by seven, फिर यहाँ पर स्पेस है, यहाँ पर आपको ढूंढना है, यहाँ पर ये संख्या लिखनी है eleven by twenty one and sixteen by thirty one. अब आप अगर सोल्यूशन निकालना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इससे कुछ आप समझ पा रहे हैं तो आप प्लीज़ समझ लीजिए। देखिए सिंपल सा मैं आपको, आपको मैं, मैं खुद से बता दे रही हूँ क्या है यहाँ पर। यहाँ पर जो फ-, क्या होगा सीक्वेंस ऊपर क्या चलेगा, टू का, थ्री का, फोर का, मतलब आपको ऊपर में प्लस टू करना है और नीचे में जैसे इसमें क्या होगा, इसमें टू थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसे चलेगा, ठीक है, इसमें कोई भी गैप नहीं रहेगा। नीचे में क्या रहेगा, जैसे हम फोर से स्टार्ट करते हैं, अगर हम थ्री में फोर ऐड कर दें तो सेवन आ जाएगा, ठीक है, और अगर सेवन में हम फोर का, फोर के बाद, अ, दो डिजिट जो है उनको अगर हम छोड़ दें तो सिक्स आ जाएगा, तो सिक्स को ऐड कर दें तो थर्टीन आ जाएगा। उसके बाद दो डिज-, दो डिजिट को छोड़ दें, एट को जोड़ दें अगर, तो हम ट्वेंटी वन ले, ले आएंगे और उसके बाद टेन को अगर ऐड कर दें तो थर्टी वन आ जाएगा। इस हिसाब से देख सकते हैं। और ऊपर क्या होगा, दो ऐड होगा, फिर तीन ऐड होगा, फिर चार ऐड होगा, फिर पाँच ऐड होगा। आया समझ में? तो ऊपर जो है बिना गैपिंग के रहेगा और नीचे जो है वो दो दो का गैप रहेगा। तो बस इससे आप आंसर, आंसर जो है टिक करके आ जाएंगे। कौन सा आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा, seven by thirteen. Next question है कि which one of the following lakes is shared by two Indian states, मतलब कि कौन सी झील दो भारतीय राज्यों की साझेदारी में है। तो जो पुलकित है ये झील जो है ये दो भारतीय राज्यों की साझेदारी में है। आपने क्या लगाया है फटाफट से देख लीजिएगा। बी नंबर जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the number of audience in a museum is five ten on Sunday and two forty on all other days. If the month is of thirty days and the first day of the month is Sunday, then what is the average number of audience in that month? मतलब एक संग्रहालय है, उसमें रविवार को दर्शकों की संख्या पाँच सौ दस और अन्य सभी दिन दो सौ चालीस है। यदि महीना तीस दिन का हो और एक तारीख को रविवार पड़े तो उस महीने में दर्शकों की औसत संख्या कितनी होएगी? तो यहाँ पर आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर। इसका करेक्ट आंसर आएगा सॉल्यूशन के बाद टू एटी फाइव। कितना आएगा? 285। तो डी नंबर 8 का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Italy launched its first food mega park in India in June 2021 at which one of the following places. जो सन 2021, जून सन 2021 में जो इटली है, इसने भारत में अपना पहला फूड मेगा पार्क निम्नलिखित में से किस स्थान पर शुरू किया? तो इसने पहला फूड, पहला मेगा फूड पार्क जो है ये स्थापित किया है गुजरात में। कहाँ पर? बी नंबर इसका करेक्ट आंसर है फड़ीधर, मतलब गुजरात में। टेन नंबर क्वेश्चन है कि where is the headquarter of National Environmental Engineering Research Institute situated. राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय स्थित है नागपुर में। कहाँ? नागपुर में। नेक्स्ट है कि if the sum of two numbers in is 3 and sum of their squares is 12 then their product is equal to, मतलब दो अंकों का योग 3 है, फिर उनके वर्ग का योग 12 है, तो उनका गुणनफल किसके बराबर होएगा? तो जो उनका गुणनफल होएगा वो किसके बराबर होएगा? माइनस थ्री बाई टू के। किसके? माइनस थ्री बाई टू के। सी नंबर राइट आंसर है। अगर किसी में भी आपको अगर कुछ गलत लगता है या कंफ्यूजन होती है तो आप बता दीजिएगा, क्योंकि ये हम लोगों ने सॉल्व किया है, फिलहाल ऑलमोस्ट सही ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन 12 नंबर है कि 100th amendment of Indian constitution is related to, जो हमारा भारतीय संविधान का सौवां संशोधन है ये किससे रिलेटेड है? तो ये रिलेटेड है बांग्लादेश के साथ भूमि सीमा समझौते से। किससे? Land boundary agreement with Bangladesh. Next question 13 number पूछा गया था कि which one of the following is not an insect, मतलब इनमें से कौन सा कीट नहीं है? तो इनमें से कीट मकड़ी जो है, स्पाइडर, ये एक कीट नहीं है, नॉट पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि where was the first nuclear power plant of India established in India, मतलब भारत का पहला नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया? तो भारत का पहला नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र जो है ये तारापुर में स्थापित किया गया। कहाँ? तारापुर में। डी नंबर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है कि successive discount of A percent and B percent are equivalent to a discount of, किसके ये इक्विवेलेंट होगा? तो ये होएगा A plus B minus A B by hundred percent के। किसके? A plus B minus A B by hundred percent के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप पढ़ लीजिएगा हिंदी में भी अगर ना इंग्लिश में समझ आ रहा है तो। नेक्स्ट है कि नोवाक जोकोविच and Stefanos Tsitsipas, the two player who played sorry who played in the finals of the men's single at the French Open tennis tournament 2021 are from which two countries respectively, मतलब नोवाक जोकोविच और Stefanos Tsitsipas French Open tennis tournament 2021 में पुरुष एकल का फाइनल खेलने वाले दोनों खिलाड़ी क्रमशः किस देशों से हैं? तो ये द, द, दोनों हैं सर्बिया और ग्रीस से। किससे हैं? सर्बिया और ग्रीस से। तो ए नंबर इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन नंबर है कि which one of the following is an example of non celluloid fibre. तो नॉन सेलुलाइड फाइबर का एग्जाम्पल क्या नहीं है? नायलॉन। ये है, सॉरी इसमें उदाहरण पूछा गया है, है मतलब निम्नलिखित में से कौन सा गैर सेलुलोसी रेशे का उदाहरण है? तो जो नायलॉन है ये इसका उदाहरण है। सी नंबर राइट आंसर है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन नंबर कि the number of seats reserve for member of the Anglo Indian community in the Lok Sabha is. Lok Sabha में आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों के लिए आरक्षित सीटों की संख्या कितनी? तो आरक्षित सीटों की संख्या दो। C number right answer. Next question की which one of the following districts of Uttar Pradesh meet the border with Uttarakhand, Haryana and Himachal Pradesh. मतलब उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में सीमा उत्तराखंड, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश के साथ मिलती है? तो इसका करेक्ट आंसर है सरा सहारा सॉरी सहारनपुर। हाँ जी, सहारनपुर जो है यहाँ पर मिलती है इस सीमा पर, इस जिले के सीमा पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following is not an agent of soil erosion. मतलब निम्नलिखित में कौन सा मृदा क्षरण का कारक नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है सी नंबर, डिसर्टिफिकेशन, मरुस्थलीकरण। नेक्स्ट है कि with reference to the period of जो महाजनपद है, Mahajanapadas referred to the Buddhist literature, which one of the following dynasty dynasty ruled Avanti. मतलब बौद्ध साहित्य में उल्लिखित महाजनपद काल में अवंती में निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश शासन था? तो इसका करेक्ट आंसर हमारा है डी नंबर, जो प्रद्योत है, ये राजवंश शासन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि which one of the following is not a part of the seven pillar of NITI Aayog. मतलब कौन सा नीति आयोग के सात स्तंभों में शामिल नहीं है, नॉट पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है जो जॉब क्रिएशन है, रोजगार सृजन, ये शामिल नहीं है। तो इसका राइट आंसर है डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which one of the following is not correctly matched. इसमें क्या करेक्टली मैच्ड नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है जो कानपुर देहात है, लिखा हुआ है बिदुआ, इसका जो हेडक्वार्टर बताया गया है बिदुआ, बिदुना बताया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अकबरपुर। इसका मुख्यालय क्या है? अकबरपुर। यहाँ पर और भी पढ़ लीजिएगा, यहाँ पर नॉट करेक्टली पूछा गया है तो मतलब ये जितने लिखे हुए हैं ये करेक्टली लिखे हुए हैं। तो अंबेडकर नगर, अकबरपुर, जो यहाँ पर लिखा हुआ है शांत कबीर नगर, खलीदाबाद, अमेठी, गौरीगंज, और यहाँ पर लिखा हुआ है फर्रुखाबाद, तो फतेहगढ़ हेडक्वार्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक मिनट, हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर नंबर कि one yard is ninety one percent of a metre, what percent is one metre of one yard. मतलब एक गज, एक गज का एक मीटर का नाइन्टी वन परसेंट है और एक मीटर जो है ये एक गज का कितने परसेंट होगा, तो एक सौ नौ पॉइंट नौ परसेंट, कितना, एक सौ नौ पॉइंट नौ परसेंट होगा, बी नंबर। नेक्स्ट, नेक्स्ट है कि rocket works on the principle of which one of the following, energy conservation या मोमेंटम कंजर्वेशन या फिर आयोगर्दन हाइपोथेसिस या फिर बर्नौली थ्योरम। मतलब ऊर्जा संरक्षण, संवेग संरक्षण या फिर अवोगाद्रो परिकल्पना या फिर बर्नौली प्रमेय। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, संवेग संरक्षण, मतलब कि मोमेंटम कंजर्वेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who among the following started Indian social reformer in eighteen ninety में। तो मतलब निम्नलिखित में किसने एटीन नाइन्टी में इंडियन सोशल रिफॉर्मर आरंभ किया, तो ये आरंभ किया था किसने, के एन नटराजन ने। किसने किया था, के एन नटराजन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैच करना है आपको, लिखा हुआ है मैच लिस्ट वन लिस्ट टू से, कोड से रिलेटेड। सुरेश तेंदुलकर किससे रिलेटेड है, poverty line estimation two thousand five, estimation two thousand five या फिर BPL census in rural area या फिर BPL census in urban area या फिर कैपेबिलिटी अप्रोच ऑन पॉवर्टी। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर। मतलब जो सुरेश तेंदुलकर हैं किससे रिलेटेड हैं, ये रिलेटेड है हमारे पॉवर्टी लाइन एस्टिमेशन टू थाउजेंड फाइव से। और जो हमारे एन सी सक्सेना है किससे रिलेटेड है, ये BPL census in rural area से रिलेटेड है। और जो ये अमर्त्य सेन जो है ये किससे रिलेटेड है हमारे, ये रिलेटेड है हमारे कैपेबिलिटी अप्रोच ऑन पॉवर्टी से। और ये रिलेटेड है किससे, BPL census in urban, urban area. मतलब इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि which one of the following districts in Uttar Pradesh has been selected for wood and toys making under the scheme of one district one product. मतलब एक जिला एक उत्पाद योजना के अंतर्गत लकड़ी के खिलौने बनाने के लिए उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित जिलों में से किसको चुना गया। तो इसका राइट आंसर सभी को पता होना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये, बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था, चित्रकूट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि if A is to the south of B and C is to, sorry एक बार फिर से पढ़ते हैं, लिखा हुआ है कि if A is to the south of B and C is to the east of B in what direction is A with respect to C. मतलब ए बी के दक्षिण में है और सी बी के पूर्व की ओर है, तो ए सी के संदर्भ में किस दिशा में होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, साउथ वेस्ट में। कहाँ हो जाएगा, साउथ वेस्ट में। देखिए यहाँ पर बना हुआ भी है, यहाँ पर एक बार देख लीजिए, यहाँ पर बना हुआ है कुछ इस तरह से, आप समझ भी सकते हैं, बहुत ईजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि which one of the following toll free number is allocated for Kisan call centre, मतलब किसान कॉल सेंटर के लिए कौन सा टोल फ्री नंबर आवंटित है? तो इसके लिए टोल फ्री नंबर है one eight double zero one eight zero one five five one. Next है कि cricketer Suresh Raina autobiography was published in the year 2021 by which of the following names, किसके नेम से? तो इसका राइट आंसर है बिलीव, मतलब बिलीव जो है इसके नेम से जो सुरेश रैना है इसकी आत्मकथा जो है पूछा गया है कि इनकी आत्मकथा निम्नलिखित में से किस नाम से प्रकाशित है, तो बिलीव के नाम से इनकी जो आत्मकथा है ऑटोबायोग्राफी है ये प्रकाशित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which one of the following is not correctly matched, मतलब सही सुमेलित नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो लिखा हुआ है रुहेलखंड सुआदत खां, मतलब इसके जो संस्थापक बताए गए हैं वो सुआदत खां बताए गए हैं, बट जो रुहेलखंड के जो संस्थापक थे वो कौन थे? वीर दाऊद थे। कौन थे? वीर दाऊद। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि milk fever disease in cows and buffaloes is cause due to, मतलब गाय और भैंसों में जो दुग्ध ज्वर होता है ये रोग होने का कारण क्या है, किससे होता है? प्रोटीन की कमी से, कैल्शियम की कमी के, विटामिन सी की कमी से, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो कैल्शियम की कमी के कारण जो दुग्ध ज्वर होता है गाय और भैंस में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि where is the National Bureau of Agriculturally Important Micro Organism situated in Uttar Pradesh, मतलब उत्तर प्रदेश में कृषि के महत्वपूर्ण सूक्ष्म जीवों का राष्ट्रीय ब्यूरो कहाँ स्थित है? तो ये राष्ट्रीय ब्यूरो जो है ये स्थित है कहाँ पर? मऊ में। कहाँ स्थित है? मऊ में। यहाँ पर आपको मिसिंग नंबर बताने हैं जो हमारा ये चित्र दिया गया है। देखिए इसमें यहाँ पर पूरा सोल्यूशन आपको करके दिखाया गया है। इसमें सोल्यूशन में क्या हो जाएगा यहाँ पर आप एक बार देख लीजिएगा। यहाँ पर क्या किया गया है, जो फोर है, फोर जो है स्क्वायर किसका है, टू का स्क्वायर है। जो सिक्सटीन है वो किसका स्क्वायर हो जाएगा, फोर का हो जाएगा। जो ये ट्वेंटी फाइव है किसका स्क्वायर हो जाएगा, फाइव का हो जाएगा। और नाइन जो है किसका स्क्वायर हो जाएगा, थ्री का हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए थ्री फोर टू फाइव इनको ऐड कर देंगे तो फोर्टीन निकल आएगा। समझ आ गया। तो इसी हिसाब से देखिए कि थ्री का स्क्वायर ये हो जाएगा, सेवन का स्क्वायर ये हो जाएगा, सिक्स का स्क्वायर ये हो जाएगा और ये वन का स्क्वायर हो जाएगा। तो वन सिक्स सेवन थ्री इनको आप ऐड कर देंगे तो जो भी हमारी डिजिट आएगी वो इसका आंसर होएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा थर्टी फाइव नंबर का, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर सेवनटीन। ठीक है, सिक्स सेवन थ्री वन इसको ऐड करने पर सेवनटीन आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि which one of the following state of India has maximum area of saline soil, मतलब भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में क्षारीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल है? तो ये सभी को पता होना चाहिए, उत्तर प्रदेश में है।
नेक्स्ट है कि Gini coefficient is associated with which of the following measurements in an economy, मतलब गिनी गुणांक अर्थव्यवस्था में निम्नलिखित में से किस माप से जुड़ा है? तो ये जो जुड़ा है ये जुड़ा है इनकम इनइक्वलिटी से, किससे? आय असमानता से। नेक्स्ट क्वेश्चन 38 नंबर है कि production is oranges is highest in which of the following districts of Uttar Pradesh. Uttar Pradesh के निम्नलिखित में से किस जिले में संतरे का उत्पादन सर्वाधिक होता है? तो संतरे का उत्पादन होता है सहारनपुर में सबसे ज्यादा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 39 नंबर कि which one of the following movies won the award for the best feature film in the sixty seventh national film award 2021। कौन सी फिल्म है जिसने सिक्सटी सेवेंथ राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 जीता है? तो ये जो फिल्म है ये है Marakkar, lion of the Arabian sea. C number right answer है। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी लिखी हुई है, आप एक बार इसको पढ़ सकते हैं अगर समझ में आ जा रहा है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what name is given by the World Health Organization to the United Kingdom variant of corona virus. विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा कोरोना वायरस के यूनाइटेड किंगडम संस्करण को क्या नाम दिया गया है? किसके द्वारा? विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा। तो इसके द्वारा किसको दिया गया है? गामा को। एक मिनट, गामा को दिया, हाँ नहीं नहीं, अल्फा को दिया गया है। जो विश्व स्वास्थ्य संगठन है इसके द्वारा कोरोना वायरस के यूनाइटेड किंगडम संस्करण को क्या नाम दिया गया है? अल्फा नाम दिया गया है। तो ए नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ में एक बार देख लीजिए, जो बीटा है ये किससे बिलोंग करता है? साउथ अफ्रीका से, ठीक है। जो डेल्टा है ये इंडिया, और जो गामा है ये ब्राजील से। तो ये तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, आप याद रखिएगा, आगे आने वाले जो हमारे एग्जाम्स हैं उसमें भी पूछा जा सकता है। तो जो हमारा ये वेरिएंट है, जो अल्फा वेरिएंट है ये यूके से, गामा जो है ब्राज़ील, बीटा जो वेरिएंट है ये साउथ अफ्रीका और डेल्टा इंडिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which one of the following which one of the soil component has highest CEC, मतलब किस मृदा भाग में सबसे अधिक सीईसी होती है? किस मृदा भाग में सबसे अधिक सीईसी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कार्बनिक पदार्थ में। जो ऑर्गेनिक मैटर होता है इसमें सीईसी अधिक होती है। नेक्स्ट है कि which one of the following preservative is used for coloured juice, मतलब रंगीन जूसों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा परिरक्षक का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें परिरक्षक का प्रयोग किया जाता है कौन सा? सोडियम बेंजोएट। किसका? सोडियम बेंजोएट का। इसमें सुमेलित करना है, मतलब कि इसमें मिलान करना है। डुप्लीकेट मतलब जो रेशियो बताना है, जीन एक्शन का रेशियो बताना है। डुप्लीकेट का क्या होता है, इनहिबिटरी का क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट्री का क्या होता है और सप्लीमेंट्री का क्या होता है। अनुलिप, निरोधात्मक, समरूपण और अनुरूपक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सबसे पहले देखिएगा।
जो डुप्लीकेट होता है, डुप्लीकेट का रेशियो होता है फिफ्टीन रेशियो वन। सब आप मेरी ही सुन लीजिए, इसमें आप मैच कर लीजिएगा। जो डुप्लीकेट होता है इसका जो रेशियो होता है, रेशियो होता है इसका फिफ्टीन रेशियो वन। इनहिबिटरी जो होता है इसका रेशियो होता है thirteen ratio three. Okay, complementary जो होता है इसका रेशियो होता है नाइन रेशियो सेवन। फिर क्या बच गया, सप्लीमेंट्री। तो सप्लीमेंट्री का रेशियो होता है nine ratio three ratio four. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर, ये बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ये याद रखेंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which one of the following is not correctly match, मतलब इसमें क्या करेक्टली मैच नहीं है। तो इसमें लिखा हुआ है कौन सा, कॉटन। कॉटन जो है ये करेक्टली मैच नहीं है, इसलिए मैच करेक्टली नहीं है क्योंकि जो इसमें पूछा गया है सर्टिफाइड सीन, मतलब जो हमारा मिनिमम आइसोलेटेड डिस्टेंस डिस्टेंस होती है फॉर सर्टिफाइड सीड, वो कॉटन में जो है सर्टिफाइड के लिए थर्टी होती है। ठीक है, सर्टिफाइड के लिए थर्टी होती है। अगर पूछा जाता है फाउंडेशन, मतलब मीटर अगर पूछा जाए फॉर फाउंडेशन सीड क्लास, तो उसके लिए आप फिफ्टी लगा के आइएगा। अगर सर्टिफाइड पूछा जाता है तो प्लीज़ आप थर्टी लगा के आइएगा। अगर पूछा जाता है फाउंडेशन सीड क्लास मीटर का इसमें बताना है आपको तो फिफ्टी होता है कॉटन का। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। 45 नंबर क्वेश्चन कहता है कि the following operations are practised in the cultivation of tobacco, मतलब तंबाकू की खेती में निम्नलिखित क्रियाएं अपनाई जाती हैं। कौन सी क्रियाएं अपनाई जाती हैं? तो सबसे पहले इसमें क्या अपनाया जाता है, टॉपिंग होता है, उसके बाद डिसेक्टिंग होता है, उसके बाद प्राइमिंग होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, 45 का ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें भी आपको मैच करना है। इसमें क्या मैच करना है, इसमें हर्बिसियल ग्रुप दिया, हर्बिसिडियल ग्रुप दिया हुआ है और major process affected by herbicides दिया हुआ है, हर्बिसाइडल ग्रुप दिया हुआ है, हर्बिसाइड्स दिया हुआ है। तो इसमें आपको मैच करना है। तो इसको जब आप देखेंगे इसका राइट आंसर आप टिक करके आइएगा, मतलब आप टिक करके आए होंगे ए नंबर, राइट आंसर इसका था ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सेवन नंबर कि ग्रासी सूट जो है, ये grassy shoot disease of sugar cane is caused by, ये किसके द्वारा कॉज होता है? ये बैक्टीरिया के द्वारा कॉज होता है। National centre for integrated pest management is situated at, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है हमारा नन ऑफ these. मतलब राष्ट्रीय समेकित नाशित जीव जो प्रबंध केंद्र है ये कहाँ स्थित है? ये जो जहाँ स्थित है ये इनमें से कोई नहीं है। इसमें लिखा हुआ है bolting is related to this किस क्रॉप से, मतलब जो बोल्टिंग है ये फसल किस से रिलेटेड है, ये शुगर बीट से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? शुगर बीट से। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन क्या पूछता है, इसमें आपको मैच करना है। इसमें टाइप ऑफ टेस्ट है उसके यूजेस हैं कि टी टेस्ट, जेड टेस्ट जो है इसका कहाँ यूज़ किया जाता है, एफ टेस्ट का कहाँ, टी टेस्ट का कहाँ, इन सब का यूज़ कहाँ किया जाता है। तो इसका राइट आंसर है ए नंबर। आप एक बार सुमेलित कर लीजिएगा इसको।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि arrange the following activities of plant breeding in correct order and select answer from the codes given below. तो यहाँ पर आपको एक बार देखना है सारे ये ऑप्शंस, उसके बाद आपको इनको एक सीक्वेंस में लिखना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, मतलब क्रिएशन ऑफ वेरिएशन पहले होगा, उसके बाद सिलेक्शन होगा, उसके बाद एवोल्यूशन होगा, उसके बाद मल्टीप्लिकेशन होगा और लास्ट में होगा डिस्ट्रीब्यूशन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which one of the following is not a part of the principle of cooperation, मतलब सहकारिता का सिद्धांत का भाग इनमें से कौन सा नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा D number, principle of services. Next question है कि H A N P V इसका use for the biological control of, मतलब ये जैविक नियंत्रण का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो इसका प्रयोग माहू कीट के लिए किया जाता है, एफिड के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है कि which one of the following pair is not correctly match, मतलब इसमें से क्या करेक्टली मैच्ड नहीं है। तो इसका राइट आंसर है जो बी है, एन बी ए आई आर, ये करेक्टली मैच नहीं है। ये जो इंस्टीट्यूट है ये कहाँ है? ये है बेंगलोर में, बट यहाँ पर लिखा हुआ है कोयम्बतूर ने। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? B number. नेक्स्ट है फिफ्टी नाइन फाइव नंबर क्वेश्चन पूछा गया था, इस पर पूछा गया था नॉट करेक्टली मैच्ड। इसमें लिखा हुआ है फिफ्टी फाइव नंबर का चारकोल रोट, मतलब ये डिजीज़ जो है ये कहाँ होती है, ये किस में होती है? शुगर केन में लिखा हुआ है। तो जो डिजीज़ है वो शुगर केन में नहीं होती है, इसके लिए आप क्लियर कर लीजिए चीज़ें। जो डिज <coughs> सॉरी <coughs> जो ये चारकोल सड़न है ये मेनली कहाँ होती है? जो हमारा सोयाबीन वगैरह होता है उसमें होती है। इसमें गन्ना लिखा हुआ है तो इसलिए नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि in the process of communication which of the following is audio aid, मतलब कि ये आप सुन तो सकते हैं बट देख नहीं सकते हैं। संचार की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सा श्रव्य साधन है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 56 का हो जाएगा B number, slide show. Next question है कि जो न्यूट्रीपोनिक्स है ये क्या है? Nutriponics, nutriponics none of these है, इसमें जो लिखे हुए हैं यहाँ पर आप एक बार पढ़ भी सकते हैं, आपको मिल जाएगी, इसमें आपको एक्सप्लेनेशन के साथ भी आपको बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो सिंधु है, Sindhu variety of mango is a cross of, मतलब जो आम की जन प्रजाति है ये सिंधु की संकर है, मतलब किस क्रॉस का रिलेशन है इससे? तो इसमें क्रॉस है रत्ना, सॉरी रत्ना इंटू अल्फांसो, कौन सा? Ratna cross Alphonso. Next question लिखा हुआ है कि टू स्टेटमेंट दिए गए हैं, ए, एक स्टेटमेंट दिया गया है, एजरेशन ए दिया गया है कि insect resistant transgenic cotton varieties has been product produced by transferring the chrysene. फिर लिखा हुआ है the cry, फिर नेक्स्ट रीजन क्या है, the chrysene is derive from bacterium, choose the correct answer, code given below. तो इसका राइट आंसर हमारा 59 का है A number. Both A and R is true, R is the correct explanation of A. Next है कि जो रोगिंग है इस परफॉर्म टू, ये रोगिंग जो है इसकी क्रिया की जाती है, तो रोगिंग की क्रिया की जाती है removal of plant other than the desired plant, मतलब वांछित किस्म के पौधों से अवांछित किस्म के पौधों से अलग निकालना। नेक्स्ट है कि marginal utility of money can not be, मुद्रा की सीमांत उपयोगिता नहीं हो सकती है, तो इसका राइट आंसर है C number, only two and three, मतलब negative and zero. Next question है कि जो मोलिया है, Monilia disease is, Monilia disease of what is caused by nematode, मतलब गेहूं में मोलिया रोग निमेटोड के कारण होता है, किस निमेटोड के कारण होता है? तो जो बी नंबर लिखा हुआ है हेटेरोडेरा एवेन्यू, इस निमेटोड के द्वारा होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the irrigation efficiency in check and basin flooding method of irrigation, मतलब चेक एवं बेसिन फ्लडिंग सिंचाई विधि की दक्षता क्या है? तो इसकी दक्षता है forty to forty five percent. Next question इसमें मैच करना है, इसमें आपको सॉइल कंडीशन दी गई है और एनर्जी लेवल दिया गया है कि किस सॉइल कंडीशन का कौन सा एनर्जी लेवल है, तो इसका राइट आंसर आप देख लीजिएगा, इसमें राइट आंसर है इसका B number two four one three. Next है कि which one of the following is not correctly matched, मतलब क्या करेक्टली मैच्ड नहीं है, तो इसका राइट आंसर है ब्रिंजल। ब्रिंजल में लिखा हुआ है कौन सी डिजीज है, रेड रोट, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछा गया है, एक मिनट, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि जो गैलेरिया मेलोनेल है ये एक कौन सा नाशी कीट है, मतलब सिल्क वॉर्म या फिर लैक इंसेक्ट या फिर हनी बी या फिर कपास फसल का, तो इसका राइट आंसर है मधुमक्खी का, हनी बी का। At pH nine point zero of alkali soil the concentration of O H minus is, मतलब क्षारीय मृदा के पीएच मान जो है ये नाइन है, इस पर हाइड्रोक्सी आयन OH की सांद्रता कितनी होएगी, तो इसमें हाइड्रोक्सी आयन OH की सांद्रता होएगी टेन की पावर माइनस फाइव मोल पर लीटर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा A. Next question sixty eight number है कि match list first and second, तो इसको फर्स्ट और सेकंड को आपको मैच करना है और फिर बी नंबर इसका राइट आंसर था, एक बार आप देख लीजिएगा। प्रोपगेशन मेथड पूछा गया है प्लांट्स के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि male sterility is use for hybrid seed production in many crop because, because क्यों, because it enhance heterosis, मतलब कि ये संकर ओज में वृद्धि करता है। नेक्स्ट है कि baby corn is harvested at the stage of two three days after silking, क्या two three two three days of after silking, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, मतलब सिल्क निकलने के दो तीन दिन के बाद। नेक्स्ट की which one of the following is not a kharif season weed, मतलब निम्नलिखित में से कौन सा एक खरीफ मौसम का खरपतवार नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चीनोपोडियम एल्बम। जो चीनोपोडियम एल्बम है ये एक खरीफ मौसम का खरपतवार नहीं है। नेक्स्ट है कि which reference to farm planning and optimum resource use consider the following. इसमें आपको बताना है जो फॉर्म की योजना है, योजना और इष्टतम संसाधन है, इसके संदर्भ में किस पर विचार करें, तो इसको आरोही क्रम में आपको अरेंज करना है। तो इसका बी नंबर जो है ये राइट आंसर है, तो आप बी नंबर पे टिक करके आए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड को मिलाना है। इसमें डिजीज़ दी गई हैं और कंट्रोल दिए गए हैं, मतलब कि जो डिजीज़ है उस पर क्या किस तरह से कंट्रोल पाया जा सकता है। तो इसका राइट आंसर आप टिक करके आए होंगे डी नंबर। आप एक बार मैच कर लीजिएगा, आपको मैं आंसर्स बताए दे रही हूँ फटाफट से। नेक्स्ट है कि A T I C is component of, A T I C क्या होता है? जो ए टी I C इसका फुल फॉर्म है एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन सेंटर, ठीक है। ये पूछा गया है ये किसका घटक है, तो ये एक घटक है एन ए टी पी का। किसका? एन ए टी पी का। A number right answer, national agricultural technology project का। लिखा है the most young alluvial alluvial soil are locally called as, मतलब नवीनतम जलोढ़ मृदा को स्थानीय रूप में क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं ए और बी दोनों ही, मतलब दोनों ही इसके राइट आंसर है। लीची प्लांट और कॉमर्शियली मल्टीप्लाइड बाई, मतलब ये व्यवसायिक प्रवर्धन किया जाता है किसके द्वारा, तो इसका जो व्यवसायिक प्रवर्धन किया जाता है किया जाता है सीड्स के द्वारा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा A number. 77 number question कहता है कि which on the of the following is simple and eco friendly technique of hybrid seed production, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा temperature sensitive sensit sorry sensitive genetic male sterility. तो इसका राइट आंसर था सी नंबर। आप क्या लगा के आए हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और आपके कितने क्वेश्चन सही हैं ये आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। लिखा हुआ है with reference to crop rotation which of the following statements is are correct, मतलब फसल चक्र के संदर्भ में कौन सा राइट आंसर, मतलब राइट इसमें स्टेटमेंट है, तो इसका राइट आंसर है ए नंबर। केवल फर्स्ट जो है ये राइट है, मतलब जो फसल फलीदार फसल है इसके बिना इसके बाद बिना फली वाली फसल लेनी चाहिए, तो ए नंबर इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस मतलब एमएसपी जो है is fixed on the basis of, मतलब न्यूनतम समर्थन मूल्य के तय करने का आधार क्या है, तो इसके तय करने का आधार है average cost of production. Next question है कि most damaging form of soil erosion erosion is, मतलब मृदा अपरदन का सर्वाधिक हानिकारक रूप क्या है, तो मृदा अपरदन का सर्वाधिक हानिकारक रूप है हमारा रिल एरोशन, मतलब रिल अपरदन। एटी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन पूछा गया कि which one of the following is a double cross hybrid variety of mango, तो इसका क्या राइट आंसर है अर्का सुप्रभात, मतलब कि एच फोर्टीन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि vertical section of soil is called as, जो वर्टिकल मतलब मृदा का लंबवत काट जो होता है उसको क्या कहते हैं? तो मृदा का लंबवत काट को बोलते हैं सॉइल प्रोफाइल, मतलब मृदा रूपरेखा। नेक्स्ट है कि consider the following statement in paddy crop fertiliser application should be directed to the, मतलब निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए कि धान की फसल में उर्वरक उर्वरकों का प्रयोग किस में निर्देशित किया जाना चाहिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा B number, only two is right, मतलब अपचयित क्षेत्र में। नेक्स्ट में फिर से सुमेलित करना है और सुमेलित करना है, राइट आंसर इसका है बी नंबर। आप एक बार देख लीजिएगा, फ्रूट दिया गया है और उसकी वेराइटी दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, ये क्वेश्चन जो लिखा है इसमें टर्म ऑन थ्योरी दी गई है और नेम ऑफ साइंटिस्ट दिए गए हैं, कौन सी थ्योरी किसके द्वारा दी गई है, तो इसका राइट आंसर है ए नंबर। आप एक बार इसको देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि consider the following statement, statement को कंसीडर करना है उसके बाद राइट आंसर लगाना है, तो इसका राइट आंसर था केवल फर्स्ट और सेकेंड। नेक्स्ट है 87 नंबर की rate expressed as the depth in centimeter of water out from a given area in 24 hour is called as, तो इसका राइट आंसर था हमारा सी नंबर, मतलब कि जल निकास गुणांक। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इसमें भी सुमेलित करने के लिए दिया गया है। इसमें क्या दिया गया है, फंगल जेनस दे, दे दिए गए हैं और फ्रूटिंग बॉडीज दे दी गई हैं और इसमें पूछा गया है राइट आंसर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। कौन सा, बी नंबर राइट आंसर रह जाएगा। आप देख लीजिएगा, एक बार मैच कर लीजिएगा, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाना का मन है, मतलब मन इन द सेंस कि इसमें आंसर्स ही आपको बताने हैं। Which of the following is known as nano nutrient, मतलब कौन सा अति सूक्ष्म पोषक तत्व जाना जाता है। नैनो न्यूट्रिएंट मतलब अति सूक्ष्म पोषक तत्व, अति सूक्ष्म पोषक तत्व किसे जाना जाता है, बोरान को। Flame photometer is use the determination of, flame photometer जो है ये किसके लिए डिटर्मिनेशन के लिए यूज किया जाता है, किस डिटर्मिनेशन के लिए, तो ये होता है पोटेशियम के लिए। 90 का सी नंबर राइट आंसर है। Central Institute of Arid Horticulture was located, मतलब ये जो संस्थान है ये कहाँ स्थित है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। ये संस्थान बीकानेर में स्थित है। ये गलत आंसर लगा हुआ है, इसका राइट आंसर है सी नंबर बीकानेर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Central Agmark lab is located as, ये कहाँ है, ये नागपुर में है। ओके, इसमें लिखा हुआ है नेम ऑफ इंसेक्ट और ऑर्डर दे दिया गया है। हाउस फ्लाई का ऑर्डर आपको बताना है। इसमें बोला गया है नॉट करेक्टली मैच्ड, तो हाउस फ्लाई जो है ये नॉट करेक्टली मैच, इसका राइट आंसर क्या है, डिप्टेरिया। जो जो डिप्टेरा है इसके ऑर्डर से है, बट ये जो यहाँ पर लिखा है क्लियोप्टेरा इस ऑर्डर से नहीं है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। नेक्स्ट है micro watershed has an area of, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर लिखा हुआ है कि सूक्ष्म जल संग्रहण क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना होता है, तो इसका क्षेत्रफल 500 हेक्टेयर से कम होता है। कितना, 500 हेक्टेयर से कम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्रूट फ्लाई लेज, एक बार आप ये वाला जो क्वेश्चन है अगर आपको पता है तो इसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें मैं भी कंफ्यूज हूँ तो आप चीज़ें देख करके बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 95 number question, fruit fly lays eggs under the skin, मतलब जो फल मक्खी है ये किस फल के तत्व के नीचे अंडे देती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टोमेटो के। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें भी सुमेलित करना है, आपको मिलाना है और इसका राइट आंसर मतलब इसमें संगठन दिया गया है और उनका ईयर दिया गया है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर आप क्या लगा के आएंगे, B number. Okay, next question है एनारोबिक रेस्पिरेशन बोला गया है, ये इसको क्या बोलते हैं एनारोबिक रेस्पिरेशन को? इसको बोलते हैं अंतः आणविक श्वसन, मतलब इंट्रामोलिकुलर रेस्पिरेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है 98 number, according to soil taxonomy medium black soil are grouped in order, मतलब मृदा वर्गीकरण के अनुसार मध्यम काली मृदा को किस ऑर्डर में रखा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर आप इंटीसॉल्स ले लीजिएगा, इंटीसॉल्स इसका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि among the following living materials has highest, एक मिनट रुकिए जा, हाँ जी, लिखा हुआ है कि among the following liming material as highest neutralising value, मतलब निम्न चूना युक्त पदार्थों में का किसका उदासीन मान सबसे अधिक है? तो सबसे अधिक उदासीन मान कैल्शियम ऑक्साइड का है। Beneficial bacteria for fruit preservation industries, मतलब फल संरक्षण उद्योगों के लिए लाभकारी जीवाणु कौन सा है? लाभकारी जीवाणु है 100 नंबर का क्लासिड्रियम पाश्चुरियनम। इसका भी हमें राइट आंसर बताना है और इसका राइट आंसर है ए नंबर 101 में सुमेलित करना है। इसमें केमिकल्स दिए गए और उनके फंक्शंस दिए गए हैं, पूछे गए हैं। इसमें क्या है, इसमें पूछा गया खरपतवार नासी जो ये दलहनी फसल जो होती है इनके चौड़े पत्ते वाले खरपतवार को नष्ट करने का किसका प्रयोग किया जाता है? टू फोर डी का, सभी को पता होगा। Which soil has highest water use efficiency, मतलब कौन सी मृदा में उच्चतम जल उपयोग क्षमता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 103 का बी नंबर, चिकनी मृदा, क्ले सॉइल। नेक्स्ट है कि प्रतिपादन किया कि उत्पाद श्रमिक और पूंजी का फलन है, किसने प्रतिपादन किया, मतलब किसने प्रोनाउन प्रोपो propounded that output is a function of labour and capital, मतलब कि ये किसने कहा है, ये किसने प्रतिपादित किया कि उत्पादन श्रमिक और पूंजी का फलन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कॉब डगलस ने। थोड़ा कंफ्यूज हो गई थी इसलिए मैं गड़बड़ कर दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following is not correctly, not correctly पूछा गया है और इसमें लिखा हुआ है sugar cane, brown plant hopper, तो इसमें फसल दिया गया है और कीट दिया गया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैच करना है, इसमें भी आपको मैच करना है, तो इसका राइट आंसर 106 का है सी नंबर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the following assessment statements, मतलब एसर्शन दिया गया है और रीजन दिया गया है। तो इसका राइट आंसर था both A and R true, A और आर जो है ये दोनों ही सही थे। इसमें जो राइनेस है ये एक शारीरिक विकास है, विकार फल फसल किससे संबंधित है, ये जो है ये कॉलीफ्लावर से संबंधित है, किससे, फूल गोभी से, क्योंकि देखिए चिली, ब्रिंजल, टोमेटो, इस हिसाब से आप समझ सकते हैं कि उससे हैं, तो ये जो फूल गोभी है। नेक्स्ट में लिस्ट इसमें बनानी है, मतलब लिस्ट फर्स्ट और सेकंड को सुमेलित करना है और बताना है प्लांट्स नेम और फ्लावर कलर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, आप टिक करके आए होंगे। नेक्स्ट है कंसीडर द फॉलोइंग पेयर, इसमें पेयर आपको बताना है और इसका राइट आंसर आप टिक करके आए होंगे A number, A and B, A मतलब वन एंड टू। तो इसको आप एक बार देख लीजिएगा, मैं आपको आंसर्स बताए दे रही हूँ फटाफट से। नेक्स्ट है list first and second and select the correct answer using the code given below. तो इसका राइट आंसर है सी नंबर, कौन सा, C number. Which one the of the following are damage stage of aphid, मतलब एडल्ट एंड निफ जो है इसका राइट आंसर है, तो इसका सी नंबर करेक्ट है। इसमें भी मैच करना है आपको, टाइप ऑफ प्रोडक्ट दे दिया गया है और इसमें एग्जाम्पल्स दे दिए गए हैं। तो 113 का एग्जाम जो राइट आंसर है वो है three two one four, C number. Next question है 114 का, 114 का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। डी नंबर क्यों हो जाएगा, क्योंकि जो एग है प्रोटीन कौन सी होती है, एल्बुमिन, ठीक है, मिल्क में केसीन, तो इस हिसाब से देख सकते हैं दो पता चल गए हैं तो आपको और आगे पता ही चल जाएंगे। 15 नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि material contain maximum amount of sulphur, कौन सा, अमोनियम सल्फेट जो है, अमोनियम सल्फेट जो है इसमें गंधक अधिकतम मात्रा में पाई जाती है, 24% होती है इसमें, 17% होती है पोटेशियम सल्फेट में, सिंगर, सिंगल सुपर फॉस्फेट में होती है 11 और इसमें होती है 18.6 जिप्सम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द ऑक्सीडेशन ऑफ जेंथीन, जो जेंथीन है is catalysed by xanthine dehydrogenase contains element, मतलब जो डिहाइड्रोजनेज है इसमें तत्व कौन सा पाया जाता है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा 116 का मोलेबिडम, कौन सा, मोलेबिडम। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोलेबिडेनम, मतलब वही चीज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which is an illustration of relay cropping, मतलब कि रिले क्रॉपिंग जो है इसका उदाहरण क्या है, तो इसका राइट आंसर है सी नंबर, मेस तोरिया which wheat. Next question है कि which method of breeding is not appropriate for cross pollination crop, तो परपरागित फसलों के लिए कौन सी प्रजनन विधि उपयुक्त नहीं है, तो इसका राइट आंसर है रिक्यूरेंट सिलेक्शन मतलब पुनरावर्ती वर्ण। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि match list and first and second, तो इसमें आप फर्स्ट एंड सेकंड इसमें क्रॉप दिया गया है और सेंटर ऑफ ओरिजिन दिया गया है कि कौन सी क्रॉप कौन से केंद्र पे उत्पत्ति कहाँ हुई उसकी, तो इसका राइट आंसर है डी नंबर। आप एक बार देख लीजिएगा यहाँ पर और डी नंबर राइट कर दीजिएगा। नेक्स्ट है और लास्ट हमारा क्वेश्चन पूछा गया है, इसमें कंडीशंस दी गई हैं और एग्जांपल्स दिए गए हैं, मतलब जो फ्लोटिंग एक्वाटिक वीड है उसका क्या उदाहरण होएगा, तो इस हिसाब से इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, 120 का ए नंबर राइट आंसर है। तो ये आपके कुछ क्वेश्चंस थे जो पूछे गए थे, 120 क्वेश्चंस। तो हर एक की चीज़ आपको अच्छे से समझनी है और अगर किसी भी क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ी है या कुछ भी आपको प्रॉब्लम लगती है तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। ठीक है, तो अपना मैच कर लीजिए आप, और जब भी आंसर सीट आएगी तो वो भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी। आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपके कौन कौन से आंसर सही हैं, कौन कौन से गलत हैं। ठीक है, तो थैंक यू सो मच, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।